Hello दोस्तों, मेरा नाम है शराफत, आप देख रहे हैं Uno Gulf यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं सऊदी अरब का final exit paper और khurooj nihai paper निकालना और चेक करना। सबसे अच्छी बात यह है दोस्तों, अब आप अपने अबशर अकाउंट से किसी का भी final exit paper निकाल सकते हैं और चेक कर सकते हैं। ये वीडियो खास करके उन भाइयों के लिए जो हमारे भाई सऊदी अरब में रह रहे थे और आप फाइनल एग्जिट चले गए घर पे, तो आपको पता है दोस्तों, जब भी आप सेकेंड टाइम सऊदी के लिए वीज़ा अप्लाई करते हैं तो आपको एक final exit paper की ज़रूरत पड़ता है। तो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे दोस्तों final exit paper यानी khurooj nihai paper निकालना और चेक करना। तो चले चलते हैं दोस्तों, सीखते हैं। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है आपसे, आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ से लाइक सब्सक्राइब जरूर कर ले, क्योंकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों के लिए हमेशा लाते रहता हूं। तो चले चलते हैं दोस्तों, सीखते हैं।
Hello दोस्तों, अब हम आगे लैपटॉप स्क्रीन की तरफ। तो आप चाहें तो मोबाइल फ़ोन से भी चेक कर सकते हैं, सेम प्रोसेस है। तो सबसे पहले आप क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे या गूगल ब्राउज़र को, और वहां से आपने अपना अबशर अकाउंट लॉगिन कर लेना है। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले हम गूगल ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं गूगल और यहाँ गूगल सर्च बार। तो सिंपली आपने गूगल सर्च बार में अबशर लॉगिन लिख करके सर्च कर लेना है, A B S H E R Absher. आप नीचे देख सकते हैं अबशर लॉगिन, तो ये लिख करके आप सर्च कर लेंगे। सर्च करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो अबशर नाम से यहाँ पे आपको बहुत सारे वेबसाइट देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले नंबर पे आप देख सकते हैं दोस्तों Absher dot S A portal home. तो ये अबशर लॉगिन करने का ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप चाहें तो वहाँ से जाके डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हैं। तो चले चलते हैं, इसे हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ देख सकते हैं दोस्तों पहले नंबर बॉक्स में यूजर आईडी, तो यहाँ पे आप अपना अबशर का यूजर आईडी लिख लेंगे। यूजर आईडी लिखने के बाद दोस्तों नीचे देख सकते हैं पासवर्ड, तो इस बॉक्स में आप अपना अबशर अकाउंट का पासवर्ड लिख लेंगे। पासवर्ड लिखने के बाद दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं लॉगिन, तो सिंपली आप लॉगिन पे क्लिक कर लेंगे। लॉगिन पे क्लिक करते ही आपके अबशर में जो नंबर लिंक है दोस्तों उस पर एक ओटीपी आया होगा। सिंपली वो ओटीपी आप इस बॉक्स में टाइप कर लेंगे। ओटीपी टाइप करने के बाद सिंपली यहाँ देख सकते हैं दोस्तों लॉगिन, तो सिंपली आप लॉगिन पे क्लिक कर लेंगे। लॉगिन पे क्लिक करते ही आपका अबशर अकाउंट यहाँ लॉगिन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखने को मिल जाएगा दोस्तों वर्कर का। यहाँ आप देख सकते हैं वर्कर, उसके बाद नीचे आप देख सकते हैं सर्विस, उसके बाद नीचे देख सकते हैं इंक्वायरी। तो सिंपली आप इंक्वायरी पे क्लिक कर लेंगे। इंक्वायरी पे क्लिक करने के बाद दोस्तों एक ऑप्शन और दिखने को मिल जाएगा, यहाँ नीचे देख सकते हैं दोस्तों क्वेरी ऑफ वर्कर अराइवल, तो सिंपली आप उस पर क्लिक कर लेंगे।
उस पर क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों रिस्पॉन्सर आईडी और यहाँ बॉक्स। तो इस बॉक्स में आप अपना रिस्पॉन्सर आईडी लिख लेंगे जिसका भी exit paper चेक करना चाहते हैं। रिस्पॉन्सर आईडी सिंपली आपके वीजा पे होगा, जैसे हमारे डिस्प्ले पे देख सकते हैं वीजा, तो कुछ इस तरह का वीजा होगा आपके पास और वहां पे लिखा होगा सज्जल। तो यहाँ देख सकते हैं वीजा पे सज्जल और कुछ नंबर देख रहे हैं, दस डिजिट का नंबर है, टेन डिजिट का। तो ये आपका रिस्पॉन्सर आईडी नंबर है। ठीक है दोस्तों, सिंपली ये नंबर आप इस बॉक्स में टाइप कर लेंगे। रिस्पॉन्सर आईडी लिखने के बाद दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं एकामा नंबर और यहाँ बॉक्स। तो सिंपली इस बॉक्स में आप अपना एकामा नंबर लिख लेंगे जिसका भी आप exit paper चेक करना चाहते हैं। एकामा नंबर लिखने के बाद दोस्तों नीचे आप देख सकते हैं दोस्तों एकामा एक्सपायरी डेट और यहाँ बॉक्स। तो इस बॉक्स में आप अपना एकामा एक्सपायरी डेट लिख लेंगे। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि आपका एकामा लास्ट टाइम कब एक्सपायर हुआ था। ठीक है दोस्तों, एकामा एक्सपायरी डेट सिंपली इस बॉक्स में लिख लेंगे। एकामा एक्सपायरी डेट लिखने के लिए सिंपली यहाँ देख सकते हैं कैलेंडर का आइकन, तो सिंपली उस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ से आप अपना एकामा एक्सपायरी डेट सेलेक्ट कर लेंगे। तो ये इंग्लिश सॉरी ये अरबिक में है दोस्तों, तो रेंडमली कुछ भी सेलेक्ट कर ले दोस्तों, मैं फाइनल एडिट करके चेक बता देता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो हम रेंडमली कुछ भी सेलेक्ट कर लेते हैं दोस्तों। उसके बाद यहाँ देख सकते हैं हमारा यहाँ पे एक्सपायरी डेट आ चुका है, तो हम यहाँ पे एडिट कर लेंगे और परफेक्ट आप अपना एकामा एक्सपायरी डेट यहाँ पे लिख लेंगे। एकामा एक्सपायरी डेट लिखने के बाद दोस्तों नीचे देख सकते हैं कुछ नंबर दिख रहा है आपको टू सेवन नाइन थ्री। तो कई बार ये नंबर आपको समझ में नहीं आता, तो यहाँ रिफ्रेश देख रहे हैं राउंड सा, तो उस पर क्लिक करेंगे तो ये नंबर चेंज हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो सिंपली ये नंबर यहाँ देख सकते हैं बॉक्स और यहाँ लिखे हुआ इंटर इमेज कोड, तो सिंपली ये नंबर इस बॉक्स में टाइप कर लेंगे। नंबर लिखने के बाद सिंपली यहाँ देख सकते हैं दोस्तों व्यू, तो सिंपली आप व्यू पे क्लिक कर लेंगे। व्यू पे क्लिक करते ही कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखने को मिल जाएगा। तो जैसे यहाँ देख सकते हैं दोस्तों हमारा रिजल्ट आ चुका है। थोड़ा मैं स्क्रॉल डाउन कर दूं ताकि सारे डिटेल आप लोग क्लियर देख सकें। तो यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों करेंट स्टेटस वीजा डिटेल, तो जिसका भी आपने final exit paper यानी khurooj nihai paper चेक किया है यहाँ पे उसका पूरी डिटेल आ चुका है। जैसे यहाँ देख सकते हैं पहले नंबर पे उसका नाम दिखने को मिल जाएगा, उसके बाद दूसरे नंबर पे यहाँ देख सकते हैं उसका वीजा नंबर दिखने को मिल जाएगा, उसके बाद यहाँ तीसरे नंबर पे देख सकते हैं दोस्तों एग्जिट बिफोर, तो उसने लास्ट टाइम सऊदी अरब से कब गए थे सफर, वो डेट दिखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों वीजा टैब, तो यहाँ पे देख सकते हैं स्टेटस फाइनल, तो यानी ये एग्जिट फाइनल एग्जिट गए हुआ है। ठीक है दोस्तों, यानी khurooj nihai गए हुआ। तो यहाँ पे पूरी डिटेल उसका आ चुका है दोस्तों। अब इसका क्या करेंगे, आप इसको चाहे तो स्क्रीनशॉट लेकर के प्रिंट कर सकते हैं, चाहे अगर आपके पास सिस्टम में प्रिंट है तो डायरेक्ट इसको प्रिंट कर सकते हैं और आप अपने मकतब में ऑफिस में आप जहां पे भी वीजा स्टाम्प के लिए दिए हैं वहां पे इसको यूज कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो कुछ इस तरह से दोस्तों बहुत इजी बहुत आसान तरीके से किसी का भी final exit paper चेक कर सकते हैं और निकाल सकते हैं, यानी khurooj nihai paper निकाल सकते हैं और चेक कर सकते हैं।
तो उम्मीद है दोस्तों कि final exit paper और khurooj nihai paper निकालना चेक करना सीख लिए। किसी तरह का डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.